हेलो गाइज, यहाँ पे मेरे पास एम आई का राउटर है, एम आई का ए फोर राउटर है या फिर एम आई का कोई भी अगर आपके पास राउटर है, तो अगर आपने नया राउटर लिया है तो इसमें कैसे आप इंटरनेट ऑन करेंगे, कैसे वाईफाई सेट करेंगे, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और इसमें आ, ये राउटर है, अगर आपका कोई और राउटर है, बाई चांस आपका राउटर पुराना है पर आपका पासवर्ड भूल गए या रीसेट करना है, फिर से कन्फ्यूजन करना है, वो सब मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। और यहाँ पे एक रीसेट का बटन होता है, ये इस रीसेट के बटन को आप दबा देंगे तो आपका यहाँ पे ये देखिए रीसेट का बटन है, इसको दबा देंगे तो रीसेट हो जाएगा। तो मैं इसको कन्फ्यूजन करके बताऊंगा आपको, और विदाउट केबल, जैसे आपके पास मोबाइल में ईथरनेट केबल तो लगेगी नहीं, अगर ईथरनेट केबल होती है तो और आसानी से हो जाता है। और मैं आपको डायरेक्ट करके बताऊंगा, आ, मतलब मोबाइल से मैं वाईफाई से करके बताऊंगा। तो सबसे पहले इसमें इंटरनेट की जो मेन केबल होती है वो आपको लगाना रहेगा इसमें। तो आपका जो इसमें ब्लू पोर्ट दिख रहा है, और इस ब्लू पोर्ट में मैं आपकी जो इंटरनेट की केबल होती है ये वाली, ये आपको लगाना है। आ, तो मैं इस इंटरनेट की केबल लगा के और फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है, है ना। मोबाइल से कर सकते हो आप, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अच्छा, यहाँ पे मैंने जैसे ही केबल कनेक्ट की तो केबल कनेक्ट करने पे यहाँ पे ये लाइट आ जाती है। तो याद रखिएगा, अगर आपकी केबल सही से कनेक्ट नहीं है तो ये लाइट नहीं आएगी, तो लाइट का ध्यान रखें, केबल सही से लगी होना चाहिए। अच्छा, अब मैं आपको वाईफाई, मतलब इसी आपको कोई केबल नहीं लगानी, डायरेक्ट वाईफाई से इसको मैं कन्फ्यूजन करना बताऊंगा। आप अपने मोबाइल में जाइएगा और मोबाइल में, जैसे मैं यहाँ पे लैपटॉप में करके बताता हूँ, सेम टू सेम आपको मोबाइल में करना है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बिल्कुल आप ये मत सोचिएगा लैपटॉप में हो रहा है, मोबाइल में ही ऐसे कर सकते हो आप। मोबाइल में आपको जाना है अपने वाईफाई ऑप्शन में। वाईफाई में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए, आपके मोबाइल में यहाँ पे इंटरनेट शो करेंगे, जो इसका एम आई का नाम है। एक तो आपको आ, मिलेगा आपको, एक तो ये मिलेगा आपको शाओमी का बी थ्री फोर करके आएगा, ये देखो ये, और एक आपको मिलेगा सेम फाइव जी से। तो अगर आपका फाइव जी सपोर्ट करता है मोबाइल तो ये ले लेगा, और अगर नहीं करता है तो नहीं लेगा। तो मैंने यहाँ पर फाइव जी कनेक्ट किया, और जैसे ही कनेक्ट करेंगे कोई पासवर्ड आपसे नहीं मांगेगा, डायरेक्ट आपको ऐसे पेज पे पहुंचा देगा, डायरेक्ट ऑटोमेटिक। आपको यहाँ पे करना है इसको एक्सेप्ट, और यहाँ पे करना है ट्राई it now. जैसे आप ट्राई it now करेंगे, इसके बाद फिर ये आपको आगे की स्टेप में ले जाएगा। आगे के स्टेप में आपको करना है, ठीक है, इसको नेक्स्ट कर दीजिएगा। अब आपको अपने वाईफाई का नाम सेट करना है और पासवर्ड सेट करना है। याद रखिएगा इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे MAC WiFi password the router administrator password. अगर आप सेम रखते हैं तो आपके जो राउटर का पासवर्ड होगा मेन, जब आप लॉगिन करेंगे, जैसे मान लो आपको राउटर का पासवर्ड चेंज करना है या फिर आपको राउटर में कोई सेटिंग करनी है तो उसका भी पासवर्ड सेम होगा। वो हम जो टेन डॉट करके उसमें जाते हैं ना उसके लिए, और नहीं रखना है तो नहीं रखो, पर मैं सेम रखता हूँ। तो मैं फटाफट इसका नाम चेंज कर लेता हूँ, जो मुझे नाम रखना है वो नाम चेंज करके और इसका पासवर्ड भी चेंज कर देता हूँ। और फिर उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। यहाँ पे मैंने आईडी पासवर्ड रख ली है और यहाँ पे मैं करूँगा नेक्स्ट। अगर आपसे कोई गलती से मिस्टेक हो भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में भी आप चेंज कर सकते हो, इतनी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। इसकी डिफ़ॉल्ट जो आईपी है वो है वन नाइन टू डॉट वी आ गया, देखो ऊपर ये है इसकी डिफ़ॉल्ट आईडी पासवर्ड one nine two dot one six eight dot three one dot one. तो ये मैंने एंटर की और जैसे ही मैंने एंटर की इसकी राउटर की कन्फ्यूजन में आ गए। याद रखिएगा आपका जो कनेक्ट है ना वो फाइव जी से नहीं होना चाहिए, टू जी वाले से कनेक्ट होना चाहिए। इसका पासवर्ड सेम रहेगा जो पासवर्ड मैंने जो दिया था मैंने पहले, आपको याद हो तो। मैंने अच्छा ये तो ऑटोमेटिक ले लिया था, इसका पासवर्ड वही डलेगा जो आपके वाईफाई के राउटर का पासवर्ड है। देखो इस टाइप से दिखाएगा, ये टू गीगाहर्ट्ज़ का है, ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ का है। तो मैं यहाँ पे करूँगा सेट, और जैसे सेट करूँगा तो यहाँ पे ये ऊपर जो दिख रहा है ना, ये टू गीगाहर्ट्ज़ वाले का है, और नीचे जो दिख रहा है ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाले का है। तो जैसे टू गीगाहर्ट्ज़ का मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया है, एम आई टू जी कर दिया है। और यहाँ पे आप चाहें तो पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। और सेम यहाँ नीचे आएंगे तो इसको आप कर सकते हैं फाइव जी, ये फाइव जी हो गया, तो ये फाइव जी वाले का नाम हो गया। तो आपको दोनों के पासवर्ड भी अलग अलग रखने हैं तो वो भी अलग अलग रख सकते हो आप, कोई इशू नहीं है। और मैं फटाफट यहाँ पे पासवर्ड अलग अलग एक से रख देता हूँ, मतलब मेरे पहचान के लिए एक से रख देता हूँ। आप ऐसे सेट कर सकते हो और सेव करके आपको ओके करना है और कुछ भी नहीं करना, बस सिंपल, बस हो गया कन्फ्यूजन। तो आपको वीडियो कैसा लगा और आपको अगर कोई भी दिक्कत है कन्फ्यूजन में या कुछ भी पूछना हो तो आप पूछ सकते हो। फिलहाल के लिए मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।